महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray के दाएं हाथ कहे जाने वाले Anil Parab की भी अब मुश्किलें बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाली हैं, क्योंकि Anil Parab को लेकर के अब जो भारतीय जनता पार्टी के नेता किरीट सोमैया की तरफ से दावा किया गया है, उसके मुताबिक अब वो इलीगल जो उनका रिजॉर्ट है दापोली में, उसकी वजह से बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हैं और जो दापोली का रिजॉर्ट है वो भी डेमोलिश करने की पूरी की पूरी जो है तैयारियां हो चुकी हैं। क्या खबर आ रही है मैं आपको बताता हूं। दरअसल भारतीय जनता पार्टी की जो नेता हैं किरीट सोमैया, उनकी तरफ से एक ट्वीट किया गया है और उन्होंने अपने इस ट्वीट में यह दावा किया है कि जो पर्यावरण मिनिस्ट्री है, जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है, उससे पूरी की पूरी जो है बातचीत हो चुकी है। उन्होंने पूरा का पूरा दरअसल जायजा ले लिया है कि किस तरीके से तमाम अनियमितताओं को फॉलो किया गया है इस पूरी की पूरी प्रॉपर्टी को, रिजॉर्ट को बनाने के लिए। तो अब बहुत ही जल्द उनके इस रिजॉर्ट को गिराने की तैयारी है, बहुत ही जल्द उनके खिलाफ में बड़ा एक्शन होने वाला है Anil Parab के खिलाफ। है क्या उन्होंने ट्वीट किया है, मैं एग्जैक्ट आपको कोट करके बता देता हूं। किरीट सोमैया ने ट्वीट किया है, pursuing with environment ministry, expecting final order of demolition in couple of days. यानी कि आगे आने वाले कुछ दिनों में Anil Parab का जो इलीगल रिजॉर्ट है जो दापोली में बनाया गया है, उसे डेमोलिश करने की जो है, जो फाइनल उसका ऑर्डर है वो देने की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। तो ऐसे में अब Anil Parab की भी मुश्किलें बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाली हैं। बायां हाथ कहे जाने वाले Sanjay Raut already Arthur road jail में बंद हैं। दायां हाथ कहे जाने वाले Anil Parab के ऊपर भी कानूनी हंटर चलने वाला है। कुछ ही दिनों में फाइनल ऑर्डर उनके अगेंस्ट में रिलीज किया जाएगा। बहरहाल जो Anil Parab की भी अब मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड पर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।